मताई आप हम आजला किसी को ओठी निदी और को मायवती जी को दिये हैं आप क्या देख सहारन पूर से जो सांसर है हाजी फजलु रह्मान तो कैसे देखते हैं काम किया है विकास हुआ है अच्छे आदि में लगते हैं विकास हुआ है वो तो कह रहे हैं कहीं दिखाई नहीं गलत बात बिल्गों सोच गलत फजलु रह्मान एकदम खड़े हो जाता है अगर इबादमी साथ में इम्रान मसूच जी भी तो नेता है वो भी चुनाव लड़ रहे हैं तो कैसे वे भी अच्छा आदमी है अगर बस पतन लड़ रहे में बस पसे तो बाहर कर दिया गया है बस पसे हाली में बाहर कर दिया गया इम्रान मसूच अलाकि वो चुनाव मैदान में उतर रहे हैं किस किस पार्टी से उतर गया में बंदन के पर्त्यासी बने या भी निर्दली है उसन देते हम फजलु रहमान को जी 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 क्या करें थे आप बैंजी मावती अधिन्दाब ने है कंडिडेट रहे हैं तो साहरंपुर से अगला संसे किसे देख ताते हैं इम्रान मशूद स्काहर करती है, थो नहीं हो तो तेमीम और पार्टी जोएन नहीं जिसलों भी जाके दो नहीं मिलेगी हागी, इम्रान मसूद से क्लों नाराज हैं नहीं तो किस पोछ लो किसी को जिए नाली वोटवर दिखा दो पाच साल मैं कर या उर नाली कोई कि an attend कला कर ठेहां चाँ ळेकर, जा कीर材ं की अgrोग पुछर यहैं आज वाह बाए रोपो में जानते हैं तो ईमना मसूद को जाना झार है मढईए इमना दो जहां efficiently सब्सक्राइब सब्सक्राइब रागव लखनपाल भी कुछ नहीं है लेकिन इम्रान मसूद उसकी टक्कर बिल्कुल कंटे की रहेगी दोनों की टक्कर बराबर रहेगी फजल रहे थी कि भाजबा जो है इम्रान में रागव लखनपाल जी यहां मजबूत परबल है लखनपाल की लगबक 70 परसांट रोट है देखे लेकिन लखनपाल जी उनसे और सफेर भी ठीक है आप आपके पास आते हैं यह कह रहे हैं कि हाई जो रागव लखनपाल से जी है 80% लोग उनके साब देखो जितने भी है इसकी बाव ना हमारे काम हमारे आगी बात बता नहीं है या तो बाजबा की ओड देगे जितन मुसलिम वोटो से इम्रान मसूद की नहीं पाल लेकरा यह सवाल आपका रहें जो मुस्लिम समाज है अशे आपको लगता है पाल टेगा तो आपको लगता है मुस्लिम वोटो से नहीं आप लेकर वह बनो ना बनो आप